हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में class 8 या class 10 के non hindi kislay पाठ पीपल कविता से पूछे जाने वाले मोस्ट वीवीआई objective question को करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें हमारा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, पीपल पाठ की कौन सी विधा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कविता। अगला क्वेश्चन है, पीपल कविता के लेखक कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गोपाल सिंह नेपाली। अगला क्वेश्चन है, गोपाल सिंह नेपाली किस प्रकार के कवि है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छायावादी। अगला क्वेश्चन है, छायावादी कविता की उल्लेखनीय विशेषता क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा प्राकृतिक चित्रण। अगला क्वेश्चन है, विविध बदलावों का साक्षी पेड़ कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पीपल। अगला क्वेश्चन है, जल के ऊपर खिलते हुए कमल का रंग कैसा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लाल। अगला क्वेश्चन है, इस कविता में कवि के अनुसार पीपल के पत्ते का आकार कैसा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गोल। अगला क्वेश्चन है, सितार जैसी आवाज कहाँ से पैदा होती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पक्षियों के पंख से। अगला क्वेश्चन है, कवि के अनुसार बुलबुल कैसी गाती रहती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चह चह। अगला क्वेश्चन है, पीपल किस तरह की कविता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छायावादी। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति चित्रण किस कविता की उल्लेखनीय विशेषता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छायावादी। अगला क्वेश्चन है, कैसा वातावरण मिलने पर बुलबुल पक्षी गाने लगती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पावस की फुहारें और शीतल बयार बहने पर। अगला क्वेश्चन है, पीपल का वृक्ष किस गैस को उत्सर्जित करता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑक्सीजन। अगला क्वेश्चन है, कवि के अनुसार इस कविता में रो रो कर रात गुजारने वाला किसे बताया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चकोर। अगला क्वेश्चन है, पीपल का वृक्ष अपनी खुशी को कैसे प्रकट करती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पत्तों के माध्यम से। अगला क्वेश्चन है, पीपल का पेड़ मानव सभ्यता के लिए क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अति उपयोगी। अगला क्वेश्चन है, कवि के अनुसार पीपल के पत्ते कैसे हिलते रहते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रह रह के। अगला क्वेश्चन है, मराल शब्द का अर्थ क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हंस। बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे।